सो गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि अगर आपके पास Pendrive नहीं है और आपको विंडोज़ इंस्टॉल करना अपने पीसी में या लैपटॉप में तो आप कैसे करोगे। तो बिल्कुल आसान तरीका है, थोड़ा भी आपको दिक्कत नहीं होगा, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। जैसे जैसे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा बस वैसे वैसे आपको कर देना है। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को आप शुरू करते हैं। सो गाइज सबसे पहले हमें तीन सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा। तो सबसे पहले आप अपना ब्राउजर खोल लीजिए। विंडोज़ का जो भी वर्जन आपको इंस्टॉल करना है सेवन एट टेन इलेवन, उसको हम लोग माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे। जैसे मान लो आपको Windows 10 डाउनलोड करना है तो Windows 10 डाउनलोड जब लिखोगे तो सबसे ऊपर माइक्रोसॉफ्ट का ये वेबसाइट खुलेगा, ये वेबसाइट है वो। तो यहाँ से आपको नीचे आना है और ये जो दिया हुआ है डाउनलोड टूल नाउ, यहाँ से मीडिया क्रिएशन टूल हम लोग डाउनलोड करेंगे और उसको जब आप रन करोगे, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाओगे तो उसमें Windows 10 का वर्जन सेलेक्ट करने के लिए देगा और आप कर सकते हो। इसके बाद जो सेकंड सॉफ्टवेयर है वो है EasyBCD। तो ये EasyBCD का वेबसाइट है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप डायरेक्टली यहाँ पे आ सकते हो। यहाँ पे आपको सी मोर पे क्लिक करना है और यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। इसके बाद जो ये पेज खुला है इस पर क्या करोगे आप, यहाँ पे फॉर्म वगैरह फिल नहीं करना है आपको, सिर्फ यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो ये बहुत छोटा सा सॉफ्टवेयर है, दो तीन एम बी का, ये तुरंत डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद से तीसरा जो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है वो है WinRar। तो इसका भी मैं वो कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये WinRar की वेबसाइट है, इस पर आपको डाउनलोड्स पे क्लिक करना है और यहाँ से सबसे ऊपर ये जो सिक्सटी फोर बिट वाला वर्जन दे रहा है और थर्टी टू बिट वाला वर्जन दे रहा है, इसी में से जो भी आपका सिस्टम हो, अगर बत्तीस बिट वाला आपका सिस्टम हो तो बत्तीस बिट वाला करना है और चौंसठ बिट वाला अगर आपका सिस्टम हो तो चौंसठ बिट वाला करना है। तो मैंने ऑलरेडी ये सारे सॉफ्टवेयर्स डाउनलोड किए हुए हैं, तो अब आगे का प्रोसेस मैं बताता हूँ। तो इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना होगा तो EasyBCD को सबसे पहले हम लोग इंस्टॉल करते हैं। तो इसमें कुछ भी नहीं करना है आपको, इसमें सिंपल आपको बस नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है तो ये इंस्टॉल हो जाएगा, कुछ इसमें अलग से कुछ नहीं करना है। उसके बाद WinRar को हम लोग इंस्टॉल करेंगे। तो इसके इंस्टॉलेशन में थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। यहाँ पे हम लोग इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ध्यान देने वाली जो चीज़ है वो है कि यहाँ पे ISO भी आपको सेलेक्ट करना है। तो ये आप सेलेक्ट करके ISO और तब यहाँ पे आप ओके करोगे, यहाँ पे डन कर देना है। सो दोस्तों हमारे सारे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गए हैं। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि दिस पीसी पे आना है और आप क्या करोगे कि हम लोग एक नया पार्टीशन क्रिएट करेंगे जिसमें हम लोग विंडोज़ के जो भी Windows 10 हम लोग इंस्टॉल करने जा रहे हैं उसके फाइल्स को ISO file से एक्सट्रैक्ट करके डायरेक्टली उसमें रखेंगे। तो एक नया पार्टीशन बनाएंगे जो कि आठ जी बी का होगा, क्योंकि विंडोज़ का जो ISO file है वो करीब छः साढ़े छः जी बी का है। तो आपको क्या करना है कि जिस भी ड्राइव में जगह खाली हो, जैसे मेरे में तो आप देख रहे हो सी में भी बहुत ज़्यादा जगह खाली है और ई में भी खाली है, तो आपका जिसमें से ही मन करे आठ जी बी का एक नया पार्टीशन हम लोग बनाएंगे। तो आप दिस पीसी पे आ जाओ, राइट क्लिक करो और सी मोर ऑप्शन अगर Windows 11 यूज़ कर रहे हो तो, नहीं तो मैनेज वाला ऑप्शन डायरेक्टली आ जाएगा। तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ डिस्क मैनेजमेंट पे क्लिक करना है। मैं ई में से ले लेता हूँ, आठ जी बी निकाल लेता हूँ। तो यहाँ राइट क्लिक करके यहाँ पे श्रिंक वॉल्यूम पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आठ जी बी तो एक जी बी में एक हज़ार चौबीस एम बी होता है, लेकिन यहाँ पे आप एक हज़ार भी मान के चलोगे तो आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ आठ जी बी का मतलब यानी हम लोग आठ हज़ार एम बी कर देते हैं।
सो, आठ जी बी का हमारा ये फ्री स्पेस आ गया है। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू सिंपल वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और फिर से नेक्स्ट करेंगे और यहाँ फिनिश कर देंगे। तो अब आप यहाँ पे देख रहे हो कि एक आठ जी बी का नया पार्टीशन बन गया है। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे कि जो हमारा Windows 10 का फाइल है, आप जहाँ भी डाउनलोड करके रखे हो, जैसे यहाँ पे मेरा है, तो इसको अब ये WinRar का यहाँ पे आप साइन लोगो देख रहे हो, यानी कि अब ये WinRar में खुल सकता है। तो इसको डबल क्लिक करके हम लोग खोल लेंगे। अगर डबल क्लिक में नहीं खुल रहा है तो राइट क्लिक करके win open with WinRar करेंगे। अब यहाँ पे हम लोग एक्सट्रैक्ट टू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आ, ये जो पाथ है, ये पाथ जो देख रहे हो, इसको चेंज करने के लिए जो भी आपका नया पार्टीशन है, तो डी वाला हमारा नया पार्टीशन है, एक बार आप मिनिमाइज करके देख भी सकते हो। यहाँ पे this PC में आकर के डी वाला हमारा नया पार्टीशन है, तो यहाँ पे हम लोग न्यू वॉल्यूम डी सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हो पाथ चेंज हो गया है, डी सेलेक्ट हो गया है और उसके बाद से यहाँ पे ओके कर देंगे। फाइल हमारा एक्सट्रैक्ट हो गया है। यहाँ पे नए वाले पार्टीशन में आप जा करके देखोगे तो Windows 10 का जो भी फाइल है वो सब इसमें आ गया है। अब क्या करना है आपको कि इसको आप कट कर दीजिए। जो हमने EasyBCD install किया है उसको अब रन करिए। यहाँ पे आपको ऐड न्यू एंट्री पे क्लिक करना है और यहाँ आप नीचे आ जाओ, ऊपर कुछ भी नहीं करना है, नीचे आ जाओ और यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है W I N P E win P, इसको क्लिक करना है और इसमें आप नेम यहाँ पे चेंज कर दो, नेम यहाँ पे आप लिख दो Windows 10 इंस्टॉलर। ये सिर्फ पहचानने के लिए है, आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम डाल सकते हो। इंस्टॉल करते समय ये पहचानने में मदद करेगा। और यहाँ पे पाथ अब सेलेक्ट करना है तो इस वाले बटन पर हम लोग क्लिक करते हैं और जहाँ भी जो नया पार्टीशन है हम लोगों का उसमें हम लोग आ जाते हैं। तो ये डी में हम लोग आ गए और सोर्सेस वाले फोल्डर में चलना है और यहाँ पे नीचे करेंगे और यहाँ पे बूट डॉट विम, ये जो फाइल आप देख रहे हो boot dot W I M, इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे ओपन कर देंगे और यहाँ पे ग्रीन वाला जो प्लस आइकॉन है इस पर क्लिक कर देना है। सो दोस्तों हमारा सारा काम हो गया। अब इस सॉफ्टवेयर को आप कट कर दीजिए और अब हम लोग सिस्टम को रीस्टार्ट करेंगे Windows 10 को इंस्टॉल करने के लिए। सो दोस्तों अब हम लोग सिस्टम को रीस्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों सिस्टम जब रीस्टार्ट हुआ है तो ये विंडोज़ का बूट मैनेजर खुला है। तो ऊपर Windows 11 जो आप देख रहे हो यो वो अभी इंस्टॉल्ड है मेरे में वो है, और नीचे आप देख सकते हो Windows 10 इंस्टॉलर जो हम लोगों ने नाम वहाँ पे लिखा था पहचानने के लिए कि इंस्टॉल करते समय पहचान जाएंगे। तो बस Windows 10 इंस्टॉलर पर करके आपको इंटर कर देना है। अब यहाँ से प्रोसेस सेम है, जैसे हम लोग Pendrive से करते हैं वैसे ही सेम चीज़ खुल गया है। तो यहाँ लैंग्वेज टू इंस्टॉल में इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट्स रहेगा और टाइम एंड करेंसी फॉर्मेट में हम लोग इंग्लिश इंडिया कर लेंगे। कीबोर्ड और इनपुट मेथड जो है उसको हम लोग यूएस ही रहने देंगे और इसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे I don't have a product key पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको Windows 10 का वर्जन सेलेक्ट करना है, तो हम लोग Windows 10 प्रो सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से और इसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे I accept the term licence terms पे चेक करना होगा और उसके बाद यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आपको नीचे वाला ऑप्शन है जो कस्टम वाला ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है।
अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों, यहाँ पे आपको पहचानना होगा कि आपका सी ड्राइव कौन है और सिस्टम के फाइल्स जो हैं वो किसमें इंस्टॉल्ड हैं। सी ड्राइव पहचानने का एक और तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि टाइप में जब आप देखोगे तो वो प्राइमरी पार्टीशन यहाँ पे दिखाया गया। यहाँ पे आप देख रहे हो प्राइमरी लिखा हुआ है। लॉजिकल ड्राइव जो होता है, ये दोनों जैसे लॉजिकल है, तो इसमें आपका पर्सनल फाइल होता है, तो इसको भूल के भी आपको डिलीट नहीं करना है। तो चलिए आगे करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये जो सी ड्राइव है इसको यहाँ से डिलीट पे क्लिक करना है और इसको डिलीट कर देना है। और इसके बाद ये जो सिस्टम रिजर्व दिखा रहा है इसको भी यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करके इसको डिलीट कर देना है। तो अब करीब ये जो दोनों वो मिल गया, जो दोनों हम लोग डिलीट किए हैं वो एक में मिल गया है और अनएलोकेटेड स्पेस हो गया है करीब सौ जी बी का जो मेरा सी ड्राइव है। अब इस पर मैं सेलेक्ट करके यहाँ से नेक्स्ट कर दूंगा। तो अभी हमारा Windows 10 इंस्टॉल होने लगा है। अब यहाँ पे दोस्तों रीजन सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करके जो कि ऑलरेडी सेलेक्टेड है यहाँ पे हम लोग यस कर देंगे। उसके बाद से कीबोर्ड लेआउट दे रहा है तो यूएस सेलेक्ट करेंगे, यूएस भी ऑलरेडी सेलेक्टेड है और यहाँ पे यस कर देंगे। सेकंड कीबोर्ड लेआउट को स्किप कर देना है। यहाँ पे कॉर्नर में I don't have internet पे क्लिक करना है और यहाँ पे कंटिन्यू विथ लिमिटेड सेटअप पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपसे अकाउंट क्रिएट करने के लिए बोल रहा है, तो आप यहाँ पे अपना नाम डाल दीजिए और उसके बाद आपको यहाँ नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद पासवर्ड क्रिएट करने के लिए बोल रहा है, तो आप चाहें तो पासवर्ड डाल सकते हैं या आप बाद में भी पासवर्ड डाल सकते हैं, या आप चाहें तो इसको ब्लैंक रखना है, अगर पासवर्ड नहीं डालना है तो ऐसे ही छोड़ करके यहाँ पे नेक्स्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जितनी भी चीज़ें हैं सबको आपको ऑफ कर देना है, क्योंकि ये काम तो कम करती हैं, आपका डाटा ज़्यादा चेक करती हैं। जो भी पर्सनल डाटा है उस पर नज़र आता है ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट वगैरह के लिए। इसमें से जो भी फीचर्स हैं आप बाद में ज़रूरत के हिसाब से इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पे सबको ऑफ करके यहाँ पे एक्सेप्ट एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। कोटाना को भी अभी हम लोग नॉट नाउ कर देते हैं, बाद में अगर आपको इनेबल करना होगा तो आप कर सकते हैं। सो गाइज Windows 10 इंस्टॉल हो गया है, अब आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना होगा क्योंकि विंडोज़ इंस्टॉल करने के बाद ड्राइवर इंस्टॉल करना होता है। दूसरा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये करना है कि जो हमने आठ जी बी का पार्टीशन क्रिएट किया था उसको फिर से उसी पार्टीशन में मिला देना है जिससे हम लोग लिए थे, क्योंकि वो एक्स्ट्रा ऐसे फालतू दिखाता रहेगा। तो फिर से हम लोग वहीं पे चलेंगे डिस्क मैनेजमेंट में, तो दिस पीसी पे राइट क्लिक करेंगे और मैनेज पे क्लिक करेंगे, यहाँ डिस्क मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे और ये जो हमारा पार्टीशन आप देख रहे हो आठ जी बी का, ये हमने क्रिएट किया था, तो इसको डिलीट करना है। राइट क्लिक करेंगे इस पर और यहाँ से डिलीट वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे, तो ये फिर से फ्री स्पेस हो गया है। अब हम लोगों ने लिया था उसको जिसमें से, या आपको जिसमें भी ऐड करना है उसमें आप ऐड कर सकते हो। तो जैसे डी में मुझे ऐड करना है तो इसको मैं राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे एक्सटेंड वॉल्यूम पे क्लिक करूँगा।
और यहाँ पे बस आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है, वहाँ पे वो ऐड हो जाएगा अपने से। तो ये जो फ्री स्पेस था हमारा वो फिर से डी में मिल गया है। आप यहाँ पे भी देख सकते हो कोई एक्स्ट्रा पार्टीशन नहीं दिखा रहा है, एक सी है और एक डी है बस। सो दोस्तों, इस तरह से आप बिना Pendrive का भी अपने पीसी में और लैपटॉप में विंडोज इंस्टॉल कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, और अगर कुछ पूछना चाहते हो आप, अगर एरर आ रहा है आप नहीं कर पा रहे हो तो नीचे कमेंट करना, मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। और दोस्तों अगर आपको कंप्यूटर साइंस और इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जो मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ऑल राइट फ्रेंड्स, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। This is Anand Vardhaman signing out.